नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका बिहार समाचार में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं तो खबरों की और आगे बढ़ने से पहले इक लिए सुखियो भब अनलॉक 5 की तयारी में सरकार 3 अगस्त के बाद CMG की बैठक में होगा फैसला पिहार में अब मोबाइल से भी कटेगा जमीन का रसीद एक क्लीक में होगा ताखिल खारीज का काम इसी त्यागी ने किया एलान बोले जेडियू 200 सीटों पर यूपी में चुनाव लड़ेगी ललन बाबु के राष्टिय अध्यक्ष बनने के बाद बोले नितीस आर्सीपी सिंग ने खोद की पहल उमेज कुसवाहा बने रहेंगे प्रदेश अध्यक्ष पकड़ने के लिए मिठापूर की जगह अब बेरिया जाना होगा पाटले पुत्रा बस टर्मिनल से बसों का परिचालन हो गया सुरू सरकार ने छठे चरन की सिक्चक नियोजन प्रक्रिया को रोका पहले से बनी मेरिट लिष्ट भी बदलेगी मेर और डिप्टी मेर के खिलाप लाया गया अब विश्वास प्रस्ताव हुआ खारिच बच गई दोनों की कुरसी कोरोना को लेकर हाइकोट सक्त अस्पतालों की विवस्था और सुईधाओ पर मांगी सरकार से जानकारी बिहार में उधोग लगाने के नाम पर ले लिए करोडों रुपईये नीजी काम में किये खर्च सिबी आई के पास मामला जदयू की राष्ट्य पदाधिकारियों की बैठक खत्म जन संख्या नियंतरन कानुन पर भी पाटी का रूख अलग कोरोणा की दूसरी लहर के बीच राज सरकार ने पहले लोगडाउन किया और उसके बाद धीरे-धीरे अनलोक की प्रक्रिया शुरू हुई बिहार में अभी भी अनलॉक चार लागू है कई छेत्रों में सरकार की तरब से बंदी से जारी है लेकिन अब नितीज सरकार ने अनलॉक पांच के लिए कवायत सुरू कर दी है अनलॉक चार की समय सिमा 6 अगस्त को समाप्त हो रही है इसके बाद छूट का दायरा कैसे बढ़ाया जाए इसके लिए सरकार ने फिडवैक लेना सुरू कर दिया है बिहार के मुख के सचीव त्रिपुरारी सरन ने सभी जिलो के डियम के साथ इस मसले पर बात्चीत की वीडियो कॉन्फेंसिंग के जरिये सुकृवार को मुख के सचीव ने अलॉक पाच पर फिडवैक लिया जिला अस्तर पर मौजुदा इस्तिती को समझने के साथ साथ मुख के सचीव ने अलॉक पाच के दौरान दुकानों को खुलने का समय और बढ़ाये जाने के साथ सा धार्मिक अस्तलों और सौपिंग मौल्स खोले जाने को लेकर भी सभी से राय मस्वरा की इतना ही नहीं मुख के सचीव ने जिला धीकारियों के अलावे अन्य सेक्टर्स के एक्सपर्ट से भी बातचीत की ताकि अलॉक 5 के समझन में आगे फैसला लिया जा सके आपको बता दे कि Unlock 4 की मियाद 4 अगस्त तक है, 6 अगस्त के बाद सरकार आगे किस तरह का फैसला लिगी, इसका इंतजार सबको है, माना जा रहा है कि 3 अगस्त या उसके बाद आपदा प्रबंदन समू यानि कि Crisis Management Group की बैटक होगी, जिसमें अंतिम निन्ने लिया जाएगा बिहार.gov.in को अब नए लोग के साथ पेस किया गया है, ऐसी कई खुबियों के साथ राजस्वा एवंग भुमी सुधार मंत्री रामसुरत कुमार ने आज इसे लांज किया है, अब लोग मोबाइल से भी जमीन का रसीद निकाल सकेंगे और दाखिल खारीज की प्रक्रिया भी मोबाइल के जरिये कर सकेंगे, दाखिल खारीज के लिए नए वेबसाइट के सुभारम के दोरान, मंत्री रामसुरत राय ने बताया कि राजस्वा एवंग भुमी सुधार विभाग को सबसे महत्पुन सेवा दाखिल खारीज है, जिसे बिहार के लोगों को हम उपलब कर सकेगा और आविधन के इस्तिदी भी पता लगा पाएगा, सौप्टुवेर में सुधार के बाद अब लोग आसानी से विभाग के ऑनलाइन सेवाए ले सकेंगे उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाओ 2022 की तैयारी सभी राजनितिक दलों ने सुरू कर दी है, इसी क्रम में जन्तादल युनाइटेड ने भी यूपी के चुनाओी रन में ताल ठोकने का एलान कर दिया है, यूपी चुनाओ प्रभारी जेडियू निता केसी त्यागी एलान किया है कि जेडियू यूपी के 2022 विधानसभा चुनाओ में पूरे दमखम के साथ उत्रेगी, उन्होंने काया कि जेडियू चुनाओ लडने के लिए कमर कर चुकी है, उन्होंने बताया कि जेडियू 200 सीटों पर अपना भाईग आजमायेगी, दिल्ली में मीडिया से बाचीत के दौरान केसी त्यागी ने काया कि उत्तर प्रदेश का प्रभारी होने के ना थी, जिमेवारी के साथ कहना चाहूंगा कि यूपी में 200 सीटों पर चुनाओ लडेंगे, मनिपूर में भी चुनाओ लडेंगे, पिछली बार ना यूपी में लडे थे और ना ही मनि पूर में लडे थे, इसी त्यागी ने बताया कि पार्टी का विस्तार के लिए नितीज कुमार जी अने राज्यों का दौरा करेंगे, चुनाओ से पहले और चुनाओ के बाद भी वे दौरा करेंगे, अगस्त मा में पार्टी के राष्टिय परिसत की बैठक पटनामे होग मुखमतरिन तीज कुमार ने काया कि ललन सिंग को पार्टी के राष्टिय अध्यक्ष बनाये जाने का फैसला सर्व सम्मति से किया गया है विदान सबा चुनाओ के बाद मैंने राष्टिय अध्यक्ष की कुर्सी छोड़ दी थी और आर्सेपी सिंग को जिम्मेवारी दी थी आरसेपी सिंग की पहल पर ही ललन सिंग पाटी के राष्टिय अध्यक्ष बनाए गया है पटना मिठापूर अंतरराजिय बस अध्डा को अब पूरी तरह बंद करने की कवायत तेज हो गई है मिठापूर बस स्टेंड को नवनिर्मित पाटली पूत्र बस टर्मिनल में सिप्ट किया जा रहा है जिसका बस मालिक विरोध कर रहा है मिठापूर बस पड़ाओ को 15 जुलाई से ही बंद किया जाना था लेकिन ऐसा नहीं हो सका डियम के आदेश के बाद मिठापूर बस स्टेंड को नवनिर्मित पाटली पूत्र बस टर्मिनल में सिप्ट किया गया है के वीरोध में उतर आया हैं बेरिया में बनाए गए अंतराजिया बस अड़ाश के परिचालन का बस मालिकोंते विरोध कर नौन शुरू कर दियाया है सनिवार को प्रसाशन ने सभी बसो को जीरो मायल की पास रामचक बेरिया में बने नए बस पड़ाव से खोलने का निर्देश दिया तो वे हड़ताल पर उतारू हो गए बस मालिकों ने जहां की तहां बस से खड़ी करनी शुरू कर दी पिहार में चल रही सिक्षक नियोजन परक्रिया से अहम ख़वर सामने आई है राज के सरकारी माध्यमिक उच माध्यमिक यानि की हाई स्कूल और इंटर स्कूलों के लिए छटे चरन की नियोजन परक्रिया चल रही है सरकार ने 30,000 से जादा परक्रिया को ततकाल प्रभाव से रोक दिया है सिक्षा विभाग की तरब से नियोजन के लिए नया सेडियोल जारी किया गया है इसमें STAT 2011 में सफलता हासिल करने वाले उन अभ्यार्थियों को मौका दिया गया है जो अंटेंड के साथ ही साथ B8 के स 2016-18 में एडमेशन और उसे पास करने वाले अभ्यार्थियों को भी मौका दिया गया है आलाकि 26 सितंबर 2019 तक के इनका रिजल्ट प्रकासित होना चाहिए वहां लोग नियोगती के लिए आविदन कर पाएंगी इसके साथ ही सिक्षा विभाग ने इसपरस्ट किया है कि जिन अभ्यार्थियों ने 1 जुलाई 2019 को सुरू की गई नियोजन प्रक्रिया में नियोगती के लिए आविदन किया था उन्हें फिर से आविदन करने की आविश्यकता नहीं होगी छटे चरन की नियोजन में माइदयमिक उच्च माइदयमिक नियोजन इकाई की तरब से तयार क की गई मेरिट लिष्ट भी बदली जाएगी हाई कोट की निर्देश पर अब एकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स, साइंस और सब्जेक्ट में ओनर्स होने पर सोशल साइंस सब्जेक्ट के लिए पांच अंक जोडने का फैसला छटे चरन के माइदयमिक उच्च माइदयमिक शि मेर रूबी तिवारी और डिप्टी मेर कुस्पा कुस्वाहा पर लगाया गया अविश्वास प्रस्ताव खारिज हो गया है अब रूबी तिवारी महापौर और कुस्पा कुस्वाहा उप महापौर की कुर्सी पर बनी रहेंगी मेर और डिप्टी मेर के भाइग का फैसला आज हो गया है मेयर और डिप्टी मेयर पर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था जो आज खारीज हो गया है हंगामे के आसार को देखते वे आरा नगर निगम के बाहर मजिस्टेट और भारी संख्या में पुलिस के जावानों के तैनाती की गई थी और तलब है कि नगर निगम के मेयर रूबी तिवारी और उप मेयर पुस्पा कुस्वाहा के विरुद 24 जुलाई को विच्छुपत पारसदों ने अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था जिसके बाद अविश्वास प्रस्ताव पर बहज एवंग मत विभाजन के लिए 31 ज स्वास प्रस्ताव का आज खारिज हो गया है आईकोट ने राज में कोरोणा महामारी को लेकर तायर किये गए लोखीत याचिका पर सुनवाई करते हुए राज सरकार से 9 अगस तक जिला अस्तर से लेकर राज अस्तर तक के सभी सरकारी अस्पतालों की विवस्ता और वहां मरीजों को दी जाने वाली सुईधाओ का व्यवरा तलब किया है। कदम उठा रही है कोट को बताया गया है कि सहरी छेत्र में 73% लोगों का ठिकाकरन हो गया है जबकि ग्रामिन इलाकों में 23% लोगों को ही वैक्सिन दी जा चुकी है। बैंक से करीब 48 करोड रुपईये का कर्ज लेने के बाद इस पैसे को नीजी कारियों में कर्च कर लिया गया है। बैंक की सिकायत पर अब CBI ने सातिर पर केस दर्ज कर लिया है। CBI इन दिनों बिहार के एक बड़े जालसाजी मामले में कारवाई कर रही है। एक कमपनी ने बिहार के बकसर जिले के नावानगर और नालंदा जिले के राजगीर में फुड प्रोसेसिंग यूनिट लगाने के नाम पर बैंक से करोडों रुपईये का कर्ज लिया और रासी अपने नीजी उप्योग में खर्च कर लिया है। ये कर्ज पंजाब नेशनल बैंक से लिया गया था जो कुल 47.97 करोड रुपईये का था। जनता दल यूनाइटेड के राष्टिय पदाधिकारियों की बैठक खत्म हो गई है। सुकुरवार को बिहार की विपक्षी निता जेश्वी यादव की नेतित में कुईक मंत्री नितीज कुमार से मिल चुके हैं। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और इस्तितारों में सेर करना ना भूले धन्यवाद।